Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। एक पुरानी कहानी है और ये कहानी एक काल्पनिक कहानी है जिसको कई लोग सच मानते हैं, लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूँ ये काल्पनिक कहानी है या मिथ है, इंग्लिश में जैसे कहते हैं, क्योंकि ये घटना Bible में नहीं है। मतलब इसका कुछ शुरुआत का हिस्सा तो Bible में है, लेकिन बाद में मैं आपको बताऊंगा वो बातें Bible में नहीं है और साफ रीति से वो एक काल्पनिक कहानी है और उसकी बुनियाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे बुनियाद में एक गलती है। तो जब Prabhu Yishu मसीह ने क्रूस पर अपना बलिदान दे दिया तो उसके दो चेले थे, एक का नाम निकोडीमस था और दूसरे का नाम अरिमथिया का योसेफ था। और ये दोनों आ, अच्छी उम्र के थे, एक बुजुर्ग भी था निकोडीमस, दोनों बहुत अमीर व्यक्ति थे। और क्योंकि Prabhu Yishu के शिष्यों पर सतावन एक प्रकार से आ रहा था तो वो छुप गए थे, लेकिन ये दो खुलकर बाहर आते हैं और रोमी गवर्नर पिलातुस के पास जाते हैं और उससे जो योसेफ है वो विनती करता है कि हमें ये परमिशन दी जाए कि हम Yishu मसीह के शरीर को क्रूस पर से उतारे और उसको जैसे उनके लोग आखिरी क्रियाक्रम करते थे वो पूरा करें। और वो गुफा में इस प्रकार से शरीर को बेरी कर देते थे, रख देते थे और बड़ा पत्थर उसके ऊपर डाल देते थे। तो यहां तक तो ये बातें Bible में है, ये सच है। लेकिन फिर ये जो काल्पनिक कहानी है इसको कहते हैं the story of the Holy Grail, है ना, the story of the Holy Grail. ये बताते हैं कि इस Prabhu Yishu मसीह के मृत्यु से पहले Prabhu Yishu मसीह ने अपने शिष्यों के साथ भोजन किया। उसको आखिरी भोज कहते हैं, the last सपर। और उस भोज में Prabhu Yishu मसीह ने अपने चेलों को एक सत्य प्रकट किया।
कि देखो, मैं बलिदान के रूप में अर्पण किया जाऊँगा कुछ ही समय में, और मेरा शरीर तोड़ दिया जाएगा। इतना दुख मुझ पर, मेरे शरीर पर आएगा, मेरा शरीर तोड़ दिया जाएगा और मेरा खून बहा दिया जाएगा बहुतों के पापों की शुद्धि के लिए, क्षमा के लिए। और इसलिए जब तुम इकट्ठे हो इस प्रकार से मुझे स्मरण करते रहना। तो उस भोज में जो प्याला Prabhu Yishu मसीह ने इस्तेमाल किया था, उस प्याले को बताते हैं इस काल्पनिक कहानी में कि योसेफ ने उस प्याले में जब Prabhu Yishu की देह को उतारा तो उस प्याले में उसका थोड़ा सा लहू इकट्ठा कर दिया और उस प्याले को उसने संभाल लिया। और जब ये सब घटनाएँ पूरी हो गई तो योसेफ किसी टापू पर चला गया, दूर समुंदर के बीच में, और वहाँ पर उसने कुछ सैनिकों को, बहुत अच्छे ट्रेंड सैनिकों को इकट्ठा किया और उनके हाथ में वो प्याला सौंप दिया। उसी प्याले को उस काल्पनिक कहानी के अनुसार होली ग्रेल कहते हैं, पवित्र प्याला। और उन सैनिकों ने उस वो प्याले की रक्षा करते थे, क्योंकि वो मानते थे कि इसमें परमेश्वर का पुत्र का लहू इकट्ठा किया था, है ना। और उस सैनिकों का जो सरदार था, लीडर था, वो एक तौर से एक राजा बन गया और एक बड़ी सेना की स्थापना हुई उस होली ग्रेल की रक्षा करने के लिए। और वो कहानी बताती है कि बीच-बीच में ये राजा अपने इन वफादार सैनिकों को इकट्ठा करके होली ग्रेल को बीच में रख देता था, उस पवित्र प्याले को, और उसमें से रोशनी निकलती थी और सबके चेहरों पर वो रोशनी आती थी, और केवल वो ही उस प्याले को, उस लहू को देख सकते थे जिनके दिल पवित्र होते थे, जो मन के पवित्र होते थे। और ये कहानी कहानी ही रह गई है, है ना। इसके ये Bible में ऐसा कुछ नहीं है।
क्योंकि सबसे पहली बात जो बुनियादी रूप से गलत है कि सिर्फ जो मन के पवित्र है वो उस लहू को देख सकते हैं, जबकि Bible कहती है कि Prabhu Yishu मसीह ने, Prabhu Yishu मसीह ने अपना लहू पापियों के लिए बहाया। जो पापी थे, जो, अ, जिन्होंने बुरे काम किए थे, जो अपने पाप के कारण कायल होते थे, जिनके मन में पश्चाताप था, है ना, चाहे किस हद तक का पापी क्यों ना हो, अगर वो सच्चे हृदय से आता था तो वचन बताता है Prabhu Yishu का लहू उसको शुद्ध कर देता है, है ना। तो मन के पवित्र तो कोई नहीं है जब तक परमेश्वर ना बनाए, है ना। एक पापी जब उसके पास आता है सच्चे दिल से, पश्चाताप के साथ, तो Yishu मसीह का लहू उसको पवित्र करता है और परमेश्वर अपना आत्मा उस व्यक्ति को देता है ताकि वो आगे को एक पवित्र जीवन बिता सके। देखिए लिखा है जकरिया तेरह में कि, अ, उसमें से मैं कुछ वर्ड्स पढ़ रहा हूं कि उसी समय निवासियों के लिए पाप और मलिनता धोने के निमित्त एक बहता हुआ सोता होगा। कलवरी का क्रूस का बलिदान वो एक बहता हुआ सोता है। किस चीज के लिए? पाप और मलिनता धोने के लिए, है ना। जब एक सबसे घिनौना पापी भी Prabhu Yishu के पास आता है तो उसका पाप और मलिनता धोई जाती है Yishu के लहू के द्वारा। उसके लिए कोई प्याले की आवश्यकता नहीं है, उसके लिए सिर्फ विश्वास की आवश्यकता है। पौलुस एक Prabhu Yishu का बहुत बड़ा सेवक रहा, जो सेवक होने से पहले बहुत बड़ा विरोधी था। Prabhu Yishu के विश्वासियों को मारता पीटता था, उनकी हत्या करवाता था, है ना। तो ये आज होता है ऐसा नहीं है, तब भी होता था, ऐसे लोग तब भी थे। लेकिन परमेश्वर का अनुग्रह देखो, वो Prabhu Yishu का सबसे बड़ा सेवक बना। और वो क्या कहता है? वो कहता है, ये बात सच और हर प्रकार से मानने के योग्य है कि मसीह Yishu पापियों का उद्धार करने के लिए जगत में आया, जिसमें सबसे बड़ा मैं हूँ। वो कहता सबसे बड़ा पापी मैं हूँ, है ना। तो हम देखते हैं कि कैसे परमेश्वर ने उद्धार का मार्ग सबके लिए खोला है।
मन का पवित्र जन्म से तो कोई नहीं है, ना? सबने पाप किया, परमेश्वर की महिमा से रहित है। जो स्त्री से जन्मा, वो हर व्यक्ति अशुद्ध है। इसलिए Prabhu Yishu कुंवारी से जन्मा, इसलिए वो पवित्र है, पाप रहित है और इसलिए वो हमारे लिए बलिदान बन सका, है ना। मैं अपना बलिदान दूं तो मेरा बलिदान एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि मैं पवित्र नहीं हूं, मैं जन्म से पापी हूं। लेकिन Prabhu Yishu जन्म से पाप रहित व्यक्ति था, इसलिए वो एक योग्य बलिदान मेरे और आपके लिए बन सका। तो इसलिए Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए और उसका वो प्रेम, उसका हृदय आपके लिए खुला है, है ना। उस काल्पनिक कहानी की तरह नहीं कि कुछ थोड़े लोग ही उसको देख पाते थे, उस परमेश्वर की रोशनी को पा सकते थे, ऐसा नहीं है। आप भी पा सकते हैं, है ना, अगर विश्वास से आते हैं, सच्चे मन से आते हैं। परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर अर्थात Prabhu Yishu पर विश्वास करे वो नाश ना होगा परंतु अनंत जीवन पाएगा। परमेश्वर आपको आशीष दे।